वेलकम फ्रेंड्स, जी हाँ आप सभी का स्वागत है PUBG lovers organise by HiJack-gAmERzZz में। जी हाँ ये है 4 PM मैच लाइव, ये हो रहा है आज Free Reward Match। जी हाँ Free Reward Match जिसको कि स्पॉन्सर किया है SOS Norbu और टीम SOS ने। हम बहुत ही बहुत थैंक यू बोलना चाहेंगे टीम SOS और SOS Norbu को उनके एफर्ट्स के लिए। वी अप्रिशिएट योर एफर्ट्स। आज कोई ENTRY FEES नहीं ली गई है किसी भी टीम से, जैसा कि मैंने आपको बताया कि Free Reward Match है ये, तो जीतने वाली टीम को रुपीज़ टू हंड्रेड और जो प्लेयर का सबसे ज़्यादा किल होगा, मतलब player with highest kill will get hundred rupees reward without any entry fees. तो आइए आपको लेके चलते हैं स्क्वाड्स की तरफ जो आज रजिस्टर हुई हैं। एक बार फिर से थैंक यू बोलना चाहेंगे SOS Norbu को और टीम SOS को। Thanks SOS Norbu and team SOS, we appreciate your efforts. तो हम डालेंगे नजर रजिस्टर्ड स्क्वाड्स की ओर। SOS elites, के ओ, ब्रातवा, Baba, dark knight, suicide squad, रजूरा, corona antidote, seven S raw, sixty nine, S O S, four angry man, android, race four, nuts forever, खूनी, OP, gangster, toxic boys, T four face, bang bros, R D X और टीम बॉट। एक नज़र डालेंगे एब्सेंट टीम की ओर। जैसा कि भी देख रहे हैं तीन चार पाँच सारी टीमें प्रेजेंट दिखाई दे रही हैं। स्लॉट नंबर ट्वेल्व नहीं आई है। स्लॉट नंबर ट्वेल्व टीम सिक्सटी नाइन को बैन किया जाता है तीन दिन के लिए। बाकी सारी टीम्स यहाँ पे प्रेजेंट है मिनिमम तीन मेंबर्स के साथ, तो जो कि जरूरी है बैन अवॉइड करने के लिए। तो मिनिमम तीन प्लेयर्स अगर आपके पास हैं और आप अपने squad में प्रेजेंट हो तो आपको बैन नहीं किया जाएगा। एक नज़र फिर से squad की ओर डालना चाहूँगा यहाँ पे, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। फिर से नज़र मैप की ओर। मैं अपने नए व्यूअर्स के लिए वही पुरानी अनाउंसमेंट करना चाहूँगा कि लाइव स्ट्रीम में प्रॉपर डिले है तो स्ट्रीम स्नाइपिंग वगैरह नहीं होगी। लाइव स्ट्रीम में प्रॉपर डिले रखा गया है और स्पेक्टेटर्स और मैनेजमेंट की कोई टीम नहीं है, तो हमारी तरफ से पूरा फेयर gameplay एश्योर्ड, बिल्कुल एश्योर्ड है फेयर gameplay हमारी तरफ से। यहाँ पे टीम केओ पास में ही स्लॉट नंबर एट दिखती हुई, स्लॉट नंबर एट पे टीम सुसाइड squad, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। एक और अनाउंसमेंट करना चाहूँगा जो कि काफ़ी पुरानी अनाउंसमेंट हम हमेशा ही करते हैं, पर नए व्यूअर्स के लिए फिर से करूँगा। यहाँ पे टीम बॉट की तरफ से फाइट की नोटिफिकेशन आ रही है, वहाँ लेकर आना चाहूँगा पहले आपको मैं। टीम बाबा से फाइट लेती हुई यहाँ पे एक टीम से दूसरे टीम को स्विच करते वक्त जो लैग्स आ रहे हैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। लॉकडाउन के बाद हम चीज़ें जल्द से जल्द फिक्स करेंगे। अभी बहुत सारी चीज़ें हमारे एक्सेस में नहीं, जैसी ही चीज़ें हमारे एक्सेस में आती हैं इन सब चीज़ों को फिक्स करेंगे। और अगर COMMENTARY में भी कुछ सेकंड्स का अगर साइलेंस आ जाता है बीच में कभी-कभी, दो तीन सेकंड का साइलेंस आता है, उसके लिए भी माफ़ी चाहूँगा। लॉकडाउन के बाद दो लोग मिलकर COMMENTARY करेंगे तो काफ़ी इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग COMMENTARY देखने और सुनने मिलेगी हमारे व्यूअर्स को। तो ये सब चीज़ें लॉकडाउन के बाद जैसी चीज़ें हमारे पास अवेलेबल होती है, एक्सेस में आती है। ये टीम सेवन एस रॉ यहाँ पे बहुत अच्छा प्रदर्शन दिखाती हुई। जी हाँ, टीम सेवन एस रॉ हम देखना चाहेंगे। टीम सेवन एस रॉ ने अभी टीम बाबा से फाइट ली थी और एक प्लेयर ही बचे हैं टीम बाबा से, बाबा तांत्रिक। बाकी पूरी squad उनने वाइप कर दी है। फिर से नज़र मैप की ओर। कोशिश मेरी रहेगी ज़्यादा से ज़्यादा फाइट मोमेंट्स कैप्चर कर सकूँ अपने व्यूअर्स के लिए और फाइट के एंगल्स बेटर से बेटर रख सकूँ। बाकी हम लाइव स्ट्रीम चैट के रिक्वेस्ट पे भी ध्यान देंगे ज़रूर। ये सेवन एस रॉ के player, seven S seven sin greed, सामने टीम बॉट अटेंड साइड वाले घर पे देख पा रहे हैं। लाइव स्ट्रीम चैट में आप अगर कुछ भी रिक्वेस्ट करते हैं, कुछ भी पूछते हैं, द बिन की आ रही है वो गिरने के कारण, फॉल डाउन के कारण आया है उनका किल स्पीड यहाँ पे। तो अगर लाइव स्ट्रीम चैट में आप कुछ भी रिक्वेस्ट करते हो या कुछ भी पूछते हो तो उसका रिप्लाई तुरंत दिया जाता है, ऑन द स्पॉट दिया जाता है। जैसे ही मैं देखता हूँ वैसे ही रिप्लाई देता हूँ, लेकिन वो आपके पास लेट पहुँचेगा क्योंकि स्ट्रीम स्नाइपिंग को अवॉइड करने के लिए और फेयर gameplay के लिए लाइव स्ट्रीम में डिले है, मैक्सिमम डिले है। तो पाँच सात मिनट लेट आपके पास रिस्पॉन्स पहुंचेगा लाइव स्ट्रीम चैट का। जो भी आप रिक्वेस्ट करोगे या जो भी पूछोगे मैं बोलूँगा तुरंत, रिस्पॉन्स तुरंत दूंगा, पर वो आपके पास लेट पहुंचेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि स्ट्रीम चैट स्लो है या फिर मेरा रिस्पॉन्स स्लो है, ये लाइव स्ट्रीम में डिले है तो आपके पास वो लेट पहुंचेगा। यहाँ स्लॉट 24 की तरफ से फाइट की नोटिफिकेशन आई है, जो कि टीम आरडीएक्स पहली बार खेलती हुई आज pubg lovers organise by HiJack-gAmERzZz में। काफ़ी टीमें मिल रही हैं आज, या सामने टीम SOS स्पॉन्सर टीम से फाइट लेती हुई काफ़ी टीमें देखने मिल रही है आज, नई टीमें देखने मिली है काफ़ी। टीम SOS हमारी रेगुलर टीम है pubg lovers organise by HiJack-gAmERzZz की, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देती है। स्लॉट नंबर 13 पे है team SOS, slot number 24 अभी आप टीम आरडीएक्स देख रहे हैं। फिर से नज़र मैप की ओर, 21 टीम्स और 78 प्लेयर्स अभी अलाइव है। टीम बॉट की तरफ से भी फाइट की नोटिफिकेशन है, वहाँ लेके आया हूँ अभी गोलीबारी करते हुए टीम बॉट के प्लेयर यहाँ पे बॉट मैग्नेट सामने सेवन एस रॉ के प्लेयर्स के अगेंस्ट, और बाबा तांत्रिक वहीं उनके बीच में मौजूद। टीम बाबा के अकेले प्लेयर बचे हैं। जैसा कि मैंने बताया, बहुत ही बहुत धन्यवाद SOS Norbu और टीम SOS को। कोई भी ENTRY FEES नहीं ली गई है उनके स्पॉन्सरशिप द्वारा। आज विनिंग टीम को रुपीज़ टू हंड्रेड और जिस पर्सन के सबसे ज़्यादा किल होंगे, जिस प्लेयर के सबसे ज़्यादा किल होंगे, उनको रुपीज़ हंड्रेड का रिवार्ड दिया जाएगा।
फिर से नज़र मैप की ओर गोलीबारी करते हुए काफ़ी हेल्थ डैमेज दिया है सेवन एस रॉ के एक प्लेयर को। फिर से नज़र मैप की ओर स्लॉट एट स्लॉट एट जो कि है टीम सुसाइड squad, वहाँ की तरफ से फाइट की नोटिफिकेशन नहीं है। तीन प्लेयर खेलते हुए स्लॉट एट में टीम सुसाइड squad में। आसपास देखेंगे इंडिपेंडेंट व्यूइंग एंगल से, कोई दूसरी टीम यहाँ फिलहाल नज़र नहीं आती हुई। वापस नज़र मैप पे डालेंगे। यहाँ पे टीम बॉट की तरफ से फिर से फाइट की नोटिफिकेशन आ रही है। यहाँ पे नॉक किया है सेवन एस रॉ के एक प्लेयर को, जो कि रॉ डाइव जीरो सेवन, उनको नॉक किया हुआ है और अप्रोच कर रहे हैं बॉट मैग्नेट यहाँ पे। काफ़ी एग्रेसिव परफॉर्मेंस देती हुई यहाँ पे टीम बॉट। रेगुलर टीम है टीम बॉट भी हमारे PUBG lovers organise by HiJack-gAmERzZz की। हालांकि सेवन एस रॉ पहली बार देखने मिल रही है। मॉकटेल का भी इस्तेमाल किया है, काफ़ी डोमिनेट करते हुए team seven S raw team bot के प्लेयर्स यहाँ पे। और जैसा कि आपने देखा यहाँ पे टीम बॉट जो है डोमिनेट कर गई और वाइप कर दिया टीम सेवन एस रॉ को, जो कि स्लॉट नंबर इलेवन पे थी। और यहाँ पे टीम बॉट के चारों प्लेयर्स अलाइव। फिर से नज़र मैप की ओर slot seventeen team nuts forever की तरफ लेके चलना चाहूँगा। वो भी हमारे PUBG lovers organise by HiJack gamer की रेगुलर टीम है, काफ़ी अच्छा खेलती है। स्लॉट नंबर सेवनटीन पे मौजूद टीम नट्स फॉरएवर, ये आपस में एंजॉय करते हुए नट्स फॉरएवर के प्लेयर्स। फिर से नज़र मैप पे रखना चाहेंगे। जैसे ही कोई फाइट की नोटिफिकेशन आती है हम आपको उन फाइट्स की ओर लेके चलेंगे और कोशिश करेंगे कि फाइट के एंगल्स बेटर से बेटर रख सकें हमारे व्यूअर्स के लिए। इंडिपेंडेंट व्यूइंग एंगल से देख रहे हैं फिलहाल अभी। अभी 19 टीम्स और 73 प्लेयर्स अलाइव हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन के टॉप लेफ्ट हैंड साइड पे टीम रेस फोर की तरफ से फाइट की नोटिफिकेशन आई है। Goat gang mix the game feeling bad goat general OP. जी हाँ, हमें भी काफ़ी बुरा लग रहा है टीम गोट के लिए। काफ़ी अच्छी टीम है हमारे PUBG lovers organise by HiJack gamers की, खेलती तो हमें भी काफ़ी खुशी होती, लेकिन आज एबसेंट हो गई टीम गोट थोड़े से लेट होने की वजह से। कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम ज़रूर हम गेट टीम गोट को देखेंगे। काफ़ी मज़ा आता है उनका gameplay देख के। एक और फाइट की नोटिफिकेशन आ रही है, स्लॉट नंबर ट्वेंटी फोर की तरफ लेकर चलना चाहूँगा। टीम आरडीएक्स फाइट लेती हुई यहाँ पे टीम SOS से। टीम आरडीएक्स की तरफ नजर डालें तो तीन प्लेयर्स वाइप हो गए हैं, अकेले बचे हैं ये आरडीएक्स हिटमैन।
और यहाँ पे टीम SOS पूरी मौजूद है अभी। टीम SOS के चारों प्लेयर्स अभी मौजूद हैं। फिर से नज़र मैप की ओर। अब 19 टीम्स और 70 प्लेयर्स बचे हैं। देखना है आज विनर्स टाइटल कौन लेके जाता है और मोस्ट किल का रिवार्ड कौन सा प्लेयर लेके जाता है। सब कुछ हम वेरीफाई करेंगे। मैप अभी फ़िलहाल देख रहे हैं। मैच जैसे ही ओवर होता है हम सारी चीज़ें हम स्क्रॉल करेंगे और जो पूरा रिजल्ट रहेगा वो अपने व्यूअर्स को भी दिखाएंगे। एंड्रॉयड को देखो, जी हाँ, एंड्रॉयड की तरफ भी लेके चलेंगे आपको। ये गाड़ी फोड़ते हुए यहाँ पे लाइव स्ट्रीम चैट में एंड्रॉयड को देखो, चितरंजन कुमार का रिक्वेस्ट आ रहा है। यहाँ पहला जो हमारा प्रेफरेंस है वो फाइट है, उसके बाद हम उसकी तरफ भी लेके चलेंगे। जो रिक्वेस्ट आप करते हैं, ये टीम बैंग ब्रोज को देख रहे हैं, पहली बार खेलती टीम बैंग ब्रोज भी हमारे PUBG lovers organise by HiJack-gAmERzZz में। नई टीमें देखने मिल रही है काफ़ी आज। टीम एंड्रॉयड की रिक्वेस्ट आई थी, स्लॉट नंबर 15 पे है टीम एंड्रॉयड, उनकी ओर भी लेके चलेंगे अभी हम आपको। फिलहाल नट्स फोर की तरह से फाइट की नोटिफिकेशन है। ये सामने टीम रेस फोर दिखाई होती हुई, धार्मिक नॉक है, फाइट लेते हुए नट्स पर दो बहुत ही शानदार स्क्वाड्स की फाइट चलती हुई यहाँ पर। दोनों टीमें काफ़ी डैमेज, रेस फोर थोड़ी ज़्यादा डैमेज है और केसु फाइट दे रहे हैं। तीन प्लेयर्स नॉक हो चुके हैं यहाँ पे टीम रेस फोर के। रेज मॉन्स्टर यहाँ पे फाइट देते हुए नट्स फॉरएवर के भी तीन नॉक है और इसी के साथ पूरी टीम नट्स फॉरएवर वाइप हो चुकी है टीम रेस फोर द्वारा। काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने मिला यहाँ टीम रेस फोर का, काफ़ी अच्छा फाइट बैक दिया। तीन प्लेयर्स नॉक जरूर हुए और वाइप किया सामने वाली squad को। अब धीरे धीरे सब रिवाइव हो जाएंगे तो चारों प्लेयर्स अलाइव बचेंगे। Slot number 21 team toxic boys की तरफ लेके आया हूँ आपको। टीम एंड्रॉयड की भी रिक्वेस्ट कर रहे थे प्लेयर्स, तो उनकी ओर भी लेके चलना चाहूँगा आपको। फिलहाल फाइट की नोटिफिकेशन आती जा रही है तो मैं रिक्वेस्ट पे फोकस नहीं कर पा रहा हूँ। ये team T four face wipe होती हुई यहाँ पे टीम एंड्रॉयड के द्वारा। रिक्वेस्ट भी टीम एंड्रॉयड की आई थी और बहुत ही अच्छी बात की जहाँ यहाँ आते ही हमें फाइट भी देखने मिली टीम एंड्रॉयड की तरफ से। टीम एंड्रॉयड के तीन प्लेयर्स अभी अलाइव, एक वाइप हो चुका है। यहाँ पे टीम टी फोर फेस को वाइप किया टीम एंड्रॉयड ने पूरी तरीके से। काफ़ी अच्छा खेलते हो। टोटल, टोटल तीन किल्स इनके अभी तीन है। Slot number 4 team के ओ, ये भी काफ़ी अच्छी team, PUBG lovers organise by HiJack-gAmERzZz की रेगुलर टीम है। वहाँ सामने slot 8 team suicide squad की तरफ गोलीबारी करते हुए टीम के ओ के प्लेयर्स। स्लॉट 14 की तरफ से भी फाइट की नोटिफिकेशन आई है, वहाँ भी लेके आए हैं आपको। Slot number 14 team 4 angry man, ये भी रेगुलर टीम है हमारे PUBG lovers organise by HiJack-gAmERzZz की। आसपास देखेंगे इंडिपेंडेंट व्यूइंग एंगल में आके।
फिर से नज़र मैप की ओर, सर्कल छोटा होता हुआ, श्रिंक होता हुआ। जैसा कि हमारे रेगुलर pubg प्लेयर्स को पता है कि सर्कल जैसे जैसे श्रिंक होता है, फिर जो ब्लू जोन का रेट ऑफ डैमेज है वो बढ़ता जाता है। तो आखिरी में प्लेयर्स का प्रेफरेंस बचता है जोन में पहले जाना प्रेफरेंस रहता है, फाइट से ज़्यादा प्रेफर करते हैं जोन में जाना, क्योंकि हेल्थ डैमेज का रेट बहुत ही ज़्यादा हो चुका होता है आखिरी तक। और जैसे जैसे सर्कल श्रिंक हो रहा है, डेंस होगा एरिया, ज़्यादा फाइट्स देखने मिलेंगी। हो सकता है मे बी कि एक ही टाइम पे अगर दो तीन फाइट चल रही हो तो कुछ फाइट मूवमेंट्स हम मिस भी करें, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है एक टाइम पे स्क्रीन एक ही जगह हो सकती है। फिर भी मैं कोशिश करूँगा मैक्सिमम फाइट मूवमेंट्स कैप्चर कर सकूँ हमारे व्यूअर्स के लिए। यहाँ पे 17 टीम्स और 62 प्लेयर्स अभी अलाइव हैं। नज़र मेरी मैप पे, जैसे फाइट की नोटिफिकेशन आती है हम आपको उन फाइट्स की ओर लेके चलेंगे। गाड़ी से नंबर 9 की रिक्वेस्ट कर रहे हैं सत्य प्रकाश देते, नंबर 9 टीम रेजूरा। जी हाँ, टीम रेजूरा की तरफ भी आपको लेके चलेंगे। ये टीम रेजूरा पहली बार खेलते हुए हमारे PUBG level organise by HiJack gamers में। अभी चारों प्लेयर्स इनके अलाइव हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं, अच्छी पोजीशन में अभी। फिलहाल यहाँ पे कोई फाइट नहीं, हमारा जो फोकस है वो मैप पे। ऐसे कोई फाइट की नोटिफिकेशन आती है आपको वहाँ भी लेके चलेंगे। फिलहाल अभी हम टीम रेजूरा को देख रहे हैं, जो कि लाइव स्ट्रीम चैट में रिक्वेस्ट आया था स्लॉट नंबर 9 के लिए, टीम नंबर 9 के लिए। यहाँ पे फाइट की नोटिफिकेशन आई है स्लॉट नंबर 19 टीम ओपी की तरफ से। तीन प्लेयर्स खेलते हुए टीम ओपी से, और पास में स्लॉट 18 जो कि टीम खूनी। यहाँ पे फिलहाल फाइट जो है सो साइलेंट हो चुकी है, तीनों प्लेयर्स अभी अलाइव हैं उनकी टीम के। टीम ओपी ये भी पहली बार खेलती हुई हमारे PUBG level organise by hijack gamer में। सत्य प्रकाश देते टीम 9 की रिक्वेस्ट फिर से कर रहे हैं। तो जैसा कि मैंने बताया अभी आपको टीम 9 की ओर लेके गया था मैं, अभी चारों प्लेयर्स अलाइव हैं। जैसे फाइट की नोटिफिकेशन आती है हमको वहाँ भी लेके चलेंगे। लाइव स्ट्रीम में थोड़ा डिले है, इस वजह से आपके पास जो आप रिक्वेस्ट करते हो वो लेट पहुँचेगी, क्योंकि स्ट्रीम स्नाइपिंग वगैरह इससे अवॉइड होती है, चीटिंग अवॉइड होती है। फेयर gameplay के लिए स्ट्रीम में डिले बहुत ज़रूरी, तो आप इसमें कोऑपरेट करें प्लीज़। स्लॉट नंबर 19 के players, slot 21 team toxic boys, यहाँ पे सामने टीम रेस 4, यहाँ पे काफ़ी पास आ चुके हैं रेस 4 के प्लेयर्स। धार्मिक अप्रोच कर रहे हैं ऊपर, और एक को नॉक किया है यहाँ पे। धार्मिक की भी हेल्थ काफ़ी डाउन।
यहाँ पे देख रहे हैं काफ़ी डैमेज दिया है यहाँ पे टीम टॉक्सिक बॉयज़ को। एक केसु नॉक भी है फ़िलहाल। और डैमेज क्या दिया है यहाँ पे वाईपी कर दिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे slot number twenty one team toxic boys को पूरी तरीके से वाइप किया यहाँ पे। पहले डाउन किया, फिर रश किया। और टीम एंड्रॉइड की तरफ़ से ये फाइट की नोटिफिकेशन है, वहाँ भी लेके चलेंगे। रेस फोर काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस देती दिखाई दे रही है। या टीम एंड्रॉइड में तीन प्लेयर्स बचे हैं। यहाँ स्लॉट नंबर नाइन टीम राजूरा से फाइट लेते हुए, जिनकी रिक्वेस्ट भी आ रही थी। और काफ़ी डैमेज किया है टीम राजूरा को। दो प्लेयर्स एंड्रॉइड के भी नॉक हैं। और यहाँ पे इसी के साथ रजूरा के एक ही प्लेयर्स बचे हैं। और एंड्रॉयड के तीन प्लेयर्स हैं अभी, जिसमें से कि दो नॉक हैं, रिवाइव हो रहे हैं। रजूरा के जो एक प्लेयर बचे हैं वो यहाँ पे मौजूद, जैसा कि आप देख रहे हैं, गाड़ी में मौजूद। गाड़ी निकालेंगे शायद यहाँ से। यहाँ पे टीम एंड्रॉयड के प्लेयर्स बाहर आएँगे अभी, फ़िलहाल ढूंढते हुए। पूरी squad ऑलमोस्ट वाइप कर दिए, एक ही प्लेयर बचे हैं। स्लॉट नंबर नाइन टीम राजूरा के। यहाँ से अभी निकल नहीं रहे हैं, एक्सपोज होना नहीं चाह रहे हैं तुरंत।
Hello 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 hello.
यहाँ पास में स्लॉट फोर्टीन जाती दिखाई दे रही है, जो कि टीम फोर एंग्रीमैन। काफ़ी विचित्र स्थिति है यहाँ पे। अब देख रहे हैं यहीं पे हैं प्लेयर, लेकिन अभी तक अंदाज नहीं लगा पाए हैं टीम एंड्रॉइड के प्लेयर्स, क्योंकि बहुत ही नॉर्मल सी जगह पे बैठे हैं। कोई सोच नहीं सकता कि बिल्कुल ओपनली ऐसे बैठे होंगे। फिर से नज़र मैप की ओर, सर्कल काफ़ी छोटा होता जा रहा है, अब श्रिंक होता जा रहा है, डेंस होता जा रहा है एरिया। तो सिक्सटीन टीम से फिफ्टी फाइव प्लेयर्स अभी अलाइव हैं। देखना है विनर्स टाइटल कौन लेके जाता है आज। फिर से नज़र मैप की ओर, सर्कल और छोटा हुआ है यहाँ पे, श्रिंक हुआ है। हमारा जो फोकस है मैप की ओर भी है और किल स्पीड की ओर भी है। यहाँ पे देख लिया और इसी के साथ टीम रजोरा को पूरी तरीके से वाइप कर दिया इस आखिरी किल के साथ, जो कि एंड्रॉइड राउडी ने लिया। टोटल टीम किल्स इनके अभी सात, तीन प्लेयर्स अभी अलाइव है टीम एंड्रॉइड के। तो टीम एंड्रॉइड भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देती दिखाई दे रही है। फिर से यहाँ पे टीम रेस फोर की तरफ से फाइट की नोटिफिकेशन है, वहाँ भी लेके चलो। हाँ।
वापस नज़र मैप की ओर। यहाँ से नोटिफिकेशन ज़रूर आई थी। फिफ्टीन टीम्स और फिफ्टी फोर प्लेयर्स अभी अलाइव हैं। और टीम केओ की तरफ़ से फाइट की नोटिफिकेशन पास में ही इनके टीम ब्रातवा, दोनों ही रेगुलर टीम है PUBG lovers organise by HiJack gamers की यहाँ गोलीबारी कर रहे हैं ब्रातवा के प्लेयर्स पे। और केओ डूम ने यहाँ पे एक प्लेयर को नॉक किया है ब्रातवा के स्टॉर्म रेंजर को। सॉरी नॉक नहीं, अब तो पूरी तरीके से वाइप ही कर दिया है। टीम केओ के चारों प्लेयर्स अभी अलाइव है, ब्रातवा के एक प्लेयर को वाइप किया इनने लॉन्ग रेंज फायरिंग से। स्लॉट ट्वेंटी फोर की तरफ़ लेके चलना चाहूँगा टीम आरडीएक्स, तीन प्लेयर्स वाइप हैं, एक ही प्लेयर बचे हैं टीम आरडीएक्स के। स्लॉट नंबर सेवन की ओर भी लेके चलना चाहूँगा टीम डार्क नाइट, ये भी रेगुलर टीम है, PUBG lovers organise by HiJack gamers भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देती है। टीम डार्क नाइट यहाँ पे मौजूद, इंडिपेंडेंट व्यूइंग एंगल से आसपास की टीमें देखेंगे, फिलहाल यहाँ आसपास कोई और टीम दिखाई नहीं देती हुई। फिर से नज़र मैप की ओर, जैसा कि आप देख रहे हैं मैक्सिमम टीम सर्कल के अंदर है, कुछ टीमें बाउंड्री पे और कुछ टीमें सर्कल के बाहर भी मौजूद। टीम SOS चारों प्लेयर्स अभी अलाइव, यहाँ से ये फाइट की नोटिफिकेशन आई है, आपको यहाँ लेके आए SOS हेड सुनी यहाँ पे टीम बातवा की तरफ फायरिंग करते हुए। और वहाँ पे एक और फाइट चालू हो चुकी है टीम रेस फोर और SOS इलाइट्स के बीच। केसु नॉक है यहाँ पे और कानिकी भी SOS इलाइट से नॉक है। वहाँ एंड्रॉइड राउडी को भी नॉक किया गया है। तो बहुत सारी फाइट एक साथ चलती हुई और बहुत थोड़ा गलत तरीके से इस्तेमाल किया मॉकटेल का, खुद पे भी थोड़ा सा मॉकटेल आ गया इनके। यहाँ पे आप देख रहे हैं SOS के प्लेयर, SOS इलाइट्स के player, sorry SOS thirteen number slot पे, ये तीसरे नंबर स्लॉट पे SOS इलाइट्स यहाँ फाइट लेते हुए धार्मिक को नॉक किया है कानिकी ने और वाइप भी कर दिया धार्मिक को। तीन प्लेयर से रह गए हैं यहाँ पे। फिलहाल हमारा फोकस इस फाइट पे, दूसरी फाइट्स की ओर भी लेके चलेंगे। यहीं पे केसु आते हुए और केसु भी नॉक हो चुके हैं। रेज मॉन्स्टर आए हैं यहाँ पे और रेज मॉन्स्टर ने कानिकी को नॉक किया है। और टीम बॉट भी यहीं पे आ चुकी है स्लॉट नंबर ट्वेंटी फाइव और इन फाइट का पूरा बेनिफिट उठाती हुई दिख रही है टीम बॉट यहाँ पे। जी हाँ, अगर नज़र डालें मैप की ओर तो टीम रेस फोर तो वाइप हुई ही यहाँ पे और टीम SOS इलाइट भी वाइप हो गई और टीम बॉट जो यहाँ पे एंड टाइम पे आई उसके चारों प्लेयर्स अभी अलाइव हैं।
यहाँ पे तीन चार स्क्वाड्स अचानक देखने मिली हमें, कुछ एक दो फाइट मूवमेंट दूसरे जगह के हमने मिस भी किए। यहाँ पे गोलीबारी करती हुई सामने सामने टीम बातवा की तरफ, टीम बॉट। फिर से नज़र मैप की ओर, स्लॉट नंबर 19 की ओर लेके चलेंगे। कुछ फाइट मूवमेंट्स हमने मिस किए, पर जैसा कि मैंने बताया था ऑब्वियस सी बात है एक टाइम पे स्क्रीन एक ही जगह हो सकती है, वहाँ दो तीन स्क्वाड्स की फाइट चल रही थी, तो कुछ एक दो फाइट मूवमेंट्स हमने मिस किए हैं। ये स्लॉट नंबर सेवन की तरफ स्कोप का यूज़ कर रहे हैं टीम डार्क नाइट की तरफ। ये स्लॉट नंबर 19 पे मौजूद टीम ओपी, तीनों प्लेयर्स अभी इनके अलाइव, टोटल टीम किल्स इनके भी जीरो फिलहाल। सामने देखना स्लॉट नंबर 18 टीम खूनी, चारों प्लेयर्स अभी अलाइव, दस टीमें बची हैं, ten teams and thirty seven players. और यहाँ नज़र डालें अगर स्लॉट 19 पे तो मोहित यहाँ पे नॉक है टीम ओपी के, रिवाइव दे रहे हैं, स्मोक यूज़ किया हुआ है यहाँ पे। फिर से नज़र मैप की ओर, थोड़ा सा जूम करेंगे मैप को फॉर क्लियर विजन। जैसा कि आप देख पा रहे हैं अभी स्क्रीन के टॉप लेफ्ट हैंड साइड पे दस टीमें और थर्टी सेवन प्लेयर्स अभी अलाइव हैं। तो देखना यह है कि आज विनर्स टाइटल कौन लेके जाता है। कुछ नई टीमें भी हैं, कुछ रेगुलर टीमें भी हैं PUBG lovers organise by HiJack-gAmERzZz की। तो आज क्या कोई नया विनर बनता है, ये देखने वाली बात होगी। यहाँ से निकलते हुए टीम ओपी के प्लेयर्स यहाँ पे स्टे कर रहे हैं। फिर से नज़र मैप की ओर डालना चाहूँगा। Ten teams and thirty seven players still alive. कुछ टीमें अभी भी सर्कल के बाहर हैं। अब धीरे धीरे रेट ऑफ डैमेज बढ़ता जाएगा। Slot number twenty three team bang bros तो फाइट लेती नजर आ रही है। सामने टीम बॉट की फायरिंग हो रही थी इनकी तरफ, कोई खास आउटपुट मिला नहीं दोनों की फायरिंग का। यहाँ नीचे स्लॉट नंबर एट भी देखने मिल रही है जो कि टीम सुसाइड squad, और यहाँ ऊपर टीम बॉट के प्लेयर्स को हम देख रहे हैं। टीम सुसाइड squad यहाँ पे मौजूद। अब ब्लू जोन से रेट ऑफ डैमेज थोड़ा सा ज़्यादा होगा, कंसिडरेबल रेट ऑफ डैमेज होगा। यहाँ पे टीम ओपी की तरफ लेके आया हूँ आपको मैं। सामने टीम खूनी, इनके टीम खूनी के प्लेयर्स को डैमेज दिया हुआ है यहाँ पे काफ़ी टीम ओपी ने, और ग्रेनेड का इस्तेमाल किया और इसी के साथ पूरी तरीके से यहाँ पे वाइप कर दिया है टीम खूनी को। तीनों प्लेयर्स अभी अलाइव टीम ओपी के।
टोटल टीम किल्स इनके अभी तीन है। फिर से नज़र मैप की ओर डालना चाहूँगा। Nine teams and thirty three players are still alive. अभी टीम खूनी वाइप हुई यहाँ पे टीम ओपी द्वारा। स्लॉट नंबर सेवन की तरफ लेके चलूँगा फिर टीम डार्क नाइट। सामने slot number nineteen team OP की तरफ फायरिंग करते हुए डार्क नाइट के प्लेयर्स। और ब्लू जोन भी वहाँ पे आ चुका है, तो निकलना होगा टीम ओपी के प्लेयर्स को वहाँ से। डीपी ट्वेंटी एट का यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे। और वहाँ पे एटीडी ड्रेक को भी वहाँ पे वो किया है, और एस ओ एस काइजो ने बॉट के एक प्लेयर को किया है नॉक। वहाँ भी लेके चलेंगे आपको। ये स्लॉट नंबर तेरह टीम एस ओ एस, पास में टीम सुसाइड स्क्वाड्स, काफ़ी डैमेज दिया हुआ सुसाइड स्क्वाड्स को। और ब्रातवा की भी वहाँ फाइट चल रही है। और ये डार्क नाइट फिलहाल ये भी टीम सुसाइड squad की तरफ फायरिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। और टीम ब्रातवा की तरफ भी लेके चलेंगे। यहाँ पे एक प्लेयर वाइप है, एक नॉक। कोशिश मेरी ज़्यादा से ज़्यादा फाइट मोमेंट कवर कर सकूँ। यहाँ पे स्लॉट ट्वेंटी से फाइट लेती हुई जो कि टीम गैंगस्टर, गैंगस्टर भी पहली बार खेलते हुई PUBG lovers organise by HiJack gamers में। टीम ब्रातवा यहाँ रेगुलर टीम है हमारे PUBG lovers organise by HiJack gamers की। यहाँ फाइट लेते हुए टीम ब्रातवा के प्लेयर्स, टीम गैंगस्टर के प्लेयर्स से यहाँ पे इसी के साथ वाइप कर दिया है टीम ब्रातवा को टीम गैंगस्टर ने। फिर से नज़र मैप की ओर, slot number seven team dark knight को देखते हुए यहाँ स्लॉट ट्वेंटी फाइव टीम बॉट की तरफ फायरिंग कर रहे हैं टीम डार्क नाइट के प्लेयर्स। और पीछे टीम सुसाइड squad भी दिखती हुई जो कि स्लॉट नंबर एट पे मौजूद है। टीम बॉट यहीं पास में रुकी हुई है इनके। स्लॉट ट्वेंटी फाइव टीम बॉट की तरफ नज़र डालेंगे, ये टीम सुसाइड squad की तरफ देखते हुए और बढ़ते हुए उनकी तरफ। बॉट शॉट टीम बॉट के प्लेयर बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। टीम डार्क नाइट, ये टीम केओ आ चुकी है यहाँ पे, लेकिन यहाँ से निकलते हुए टीम केओ के प्लेयर सक्सेसफुली टीम बॉट को देखते हुए यहाँ पे ये सुसाइड squad को काफ़ी डैमेज दे रहे हैं। और पास में ही टीम ओपी भी आ चुकी है यहाँ पे। ये टीम ओपी को देखते हुए और टीम सुसाइड squad के भी अकेले प्लेयर बचे हैं, एटीडी निंजा। और टीम ओपी के मोहित यहाँ पे नॉक हो चुके हैं, चारों तरफ से गोलीबारी हो रही है। यहाँ पे टीम केओ, केओ डूम यहाँ पे नॉक है और यहाँ पे टीम बॉट के पास पहुँचते हुए यहाँ पे टीम बॉट पे बहुत कड़ा प्रहार।
और इसी के साथ टीम बॉट को वाइप कर दिया यहाँ पे टीम केओ ने। टीम एसओएस की तरफ लेके आया हूँ आपको, दो प्लेयर नॉक हैं, एक वाइप हो चुके हैं सारी टीम। और इसी के साथ टीम एसओएस भी वाइप हो चुकी है यहाँ पे। यहाँ पे टीम ओपी की ओर नजर डालेंगे, दो प्लेयर्स नॉक हैं, स्मोक के जरिए रिवाइव होते हैं होने की कोशिश कर रहे हैं। मात्र छः टीमें रह गई हैं, सिक्स टीम से नाइनटीन प्लेयर्स। किल स्पीड जो आ रही है अभी पुराने फाइट्स की किल स्पीड, फाइट नोटिफिकेशन के बाद आती है किल स्पीड। यहाँ पे टीम डार्क नाइट टीम केओ से फाइट लेती हुई, और यहाँ पे टीम केओ को पूरी तरीके से वाइप कर दिया गया है। जी हाँ, जैसे कि आपने इस फाइट में देखा टीम डार्क नाइट के एक प्लेयर नॉक हुए। यहाँ पे देख रहे हैं हम slot number twenty three team bang bros भी अभी अलाइव, पास में स्लॉट नंबर ट्वेंटी भी देखने मिल रही है। स्लॉट नंबर ट्वेंटी जो कि टीम गैंगस्टर। सर्कल बहुत छोटा हो चुका है, अब चार टीमें रह गई हैं मात्र यहाँ पे। काफ़ी अच्छी टीमें यहाँ पे वाइप होते देखी हमने आज। टीम सुसाइड squad भी यहाँ पे वाइप हो जाएंगे। जी हाँ, टीम सुसाइड squad के आखिरी प्लेयर जो हैं काफ़ी हेल्थ डैमेज है इनकी यहाँ पे सामने, लेकिन इस तरीके से slot number twenty team gangster द्वारा पूरी तरीके से वाइप हो चुके हैं अब। आखिरी प्लेयर बचे थे जो कि टीम सुसाइड squad के। मात्र तीन टीमें रह गई हैं, जिसमें से कि एक टीम सुसाइड squad, एक टीम डार्क नाइट जो कि रेगुलर टीम है pubg lovers organise by HiJack-gAmERzZz की, और एक स्लॉट नंबर ट्वेंटी थ्री पे टीम बैंग ब्रोस। तो देखना है बिना स्टार्ट लास्ट कौन लेके जाता है। यहाँ ब्लू जोन का फेवर नहीं टीम डार्क नाइट के पास, यहाँ से निकलना होगा इनको जल्द से जल्द। स्लॉट नंबर सेवन पे टीम डार्क नाइट है, स्लॉट नंबर ट्वेंटी थ्री पे टीम बैंग ब्रोस और स्लॉट नंबर ट्वेंटी पे टीम गैंगस्टर। यहाँ पे गोलीबारी चालू हो चुकी है। फिलहाल टीम गैंगस्टर की तरफ फायरिंग कर रहे हैं टीम बैंग ब्रोस के प्लेयर्स, कोई खास आउटपुट अभी मिला नहीं है। ऊपर से देखने की कोशिश करेंगे। तीन टीमें और ग्यारह प्लेयर्स अभी भी अलाइव। यहाँ पे लॉन्ग रेंज फायर करते हुए स्लॉट नंबर ट्वेंटी पे टीम गैंगस्टर के प्लेयर्स, स्लॉट ट्वेंटी थ्री पे टीम बैंग ब्रोस और स्लॉट नंबर सेवन पे टीम डार्क नाइट। ये तीन टीमें रह गई और ग्यारह प्लेयर्स। ग्रेनेड का इस्तेमाल, लेकिन कोई खास आउटपुट नहीं। यहाँ टीम गैंगस्टर के एक प्लेयर यहाँ पे नॉक हुए हैं टीम डार्क नाइट के द्वारा और वाइप कर दिए गए हैं। तो दस प्लेयर्स बचे हैं अब। यहाँ बहुत तेज गोलीबारी होती हुई टीम गैंगस्टर द्वारा और एक को नॉक किया है यहाँ पे और वाइप कर दिया है टीम डार्क नाइट के एक प्लेयर को। काफ़ी तेज गोलीबारी और टीम बैंग ब्रोस पे भी तेज प्रहार करती हुई टीम गैंगस्टर।
और यहाँ पे टीम गैंगस्टर के एक प्लेयर और नॉक हो चुके हैं, दो ही प्लेयर बचे थे जिनमें से एक नॉक हो चुका है। और यहाँ अप्रोच कर रहे हैं साहू जी टीम बैंग ब्रोज से, और साहू जी को नॉक कर दिया गया यहाँ पे टीम गैंगस्टर द्वारा, और साहू जी को शायद वाइप भी कर देंगे। जी हाँ, एक प्लेयर यहाँ पे और वाइप हो चुका है, लेकिन इस बार टीम बैंग ब्रोज का। और यहाँ पे ब्लू जोन आता हुआ, इससे रेट ऑफ डैमेज बहुत ज़्यादा, जल्दी जल्दी बीच में आना चाहेंगे। देखते हैं कौन फ़ायदा उठा पाता है अपने स्किल्स का। यहाँ पे बहुत तेज गोलीबारी देखने मिल रही है और अब तीन टीमें भी बची हैं और चार प्लेयर्स ही लेकिन बचे हैं। इसमें से कि स्लॉट नंबर ट्वेंटी क्या अकेला प्लेयर बचा है टीम गैंगस्टर का, और slot number twenty three team Bang Bros के दो प्लेयर्स बचे हैं और टीम डार्क नाइट का एक ही प्लेयर बचा है। और तेज गोलीबारी और इसी के साथ तीनों टीम के एक एक प्लेयर्स बचे हैं। One versus one versus one, team dark knight versus team Bang Bros versus team gangster. तो देखना है कौन लेके जाता है ये विनर्स टाइटल यहाँ से। ग्रेनेड का इस्तेमाल, कुछ हेल्थ डैमेज किया जरूर टीम डार्क नाइट के प्लेयर का। यहाँ पे नॉक होने के कोई चांस नहीं, सीधा वाइप होंगे। स्मोक का यूज़ किया हुआ है वहाँ पे टीम गैंगस्टर के प्लेयर ने। हील बैटल होने के चांसेस भी हैं यहाँ पे। और यहाँ पे टीम डार्क नाइट पूरी तरीके से वाइप हो चुकी है टीम बैंग ब्रोज के प्लेयर द्वारा। अब दो ही टीमें रह गई हैं, तो डार्क नाइट के चांसेस यहाँ से खत्म होते हुए, सफर खत्म होता हुआ। Better luck next time team dark knight. यहाँ पे टीम बैंग ब्रोज और टीम गैंगस्टर बची है, एक एक प्लेयर। और ग्रेनेड का इस्तेमाल, हेल्थ काफ़ी डाउन किया टीम गैंगस्टर के प्लेयर का टीम बैंग ब्रोज के प्लेयर ने। और ये गोलीबारी चालू हो चुकी है सामने टीम गैंगस्टर की तरफ से। 64 बिट टॉम और यहाँ पे इन your in your dream, और ये फाइट चालू। और इसी के साथ यहाँ पे टीम गैंगस्टर ने ये मैच निकाल लिया है। Slot number twenty team gangster well played. और सेकंड नंबर पे यानी कि रनर अप पे रही है आज टीम बैंग ब्रोज। ये दोनों नई टीमें थी PUBG lovers organise by hijack gamers की, काफ़ी अच्छा gameplay देखने मिला इनके द्वारा। और तीसरे नंबर पे बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देते हुए टीम डार्क नाइट रही। तो विनर जो है उसके लिए आज रिवार्ड था, और जो मैक्सिमम किल्स वाला प्लेयर होगा उसके लिए भी रिवार्ड था। तो नंबर वन पे टीम बैंग ब्रोज रही है यहाँ पे, सॉरी नंबर वन पे यहाँ पे टीम गैंगस्टर रही है यहाँ पे, जिसको कि विनिंग रिवार्ड है रुपीज़ टू हंड्रेड दिया जाएगा। और जो मोस्ट किल्स है उसको भी हम देखेंगे कौन है, उसको रुपीज़ हंड्रेड का इनाम दिया जाएगा। तो अभी देखते जाएंगे मैक्सिमम किल्स फिलहाल किसके दिख रहे हैं। यहाँ पे टीम बैंग ब्रोज के एम्पायर के भी पाँच किल्स दिख रहे हैं, देखेंगे पाँच किल्स से ज़्यादा किसी के दिखाई देते हैं कि नहीं। स्क्रॉल करते जाएंगे धीरे धीरे ताकि हमारे व्यूअर्स भी देख सकें। यहाँ बॉट शॉट के भी पाँच किल्स टीम बॉट से नीचे आते जाएंगे।
धीरे धीरे नीचे आते जाएंगे। सात किल्स यहाँ देखने मिल रहे हैं रेज मॉन्स्टर की टीम रेज फोर की तरफ से। तो अभी मैक्सिमम किल्स अभी फिलहाल इनकी तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। नीचे आता जाएंगे, नीचे आते जाएंगे, स्क्रॉल करते जाएंगे धीरे धीरे, ताकि हमारे व्यूअर्स भी देख सकें और सेटिस्फाइड रहे हमारे प्लेयर्स, टीम्स मेंबर्स भी। जैसा कि आपने देखा, और किसी के ज़्यादा किल्स नहीं, तो टीम रेज फोर, जी हाँ, टीम रेज फोर के रेज मॉन्स्टर को मैक्सिमम किल्स सात किल्स के लिए जो विनर रिवार्ड हंड्रेड रुपीज़ का वो दिया जाएगा। तो गाइस काफ़ी मज़ा आया ये इंटेंस और कॉम्प्लिकेटेड फाइट देख के, काफ़ी प्रेशर फाइट थी, आखिरी में काफ़ी अच्छा खेली टीमें, काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने मिला काफ़ी टीम्स के gameplay में। So guys, huge love and respect for all of my teammates, players, members and viewers. So guys, now we are signing off, bye bye, thank you.